icream खाने का मन कर रहा था तो सोचा icream बनाई जाए, तो मैंने वाटरमेलन निकाला, उसको काटा, उसके अच्छे से पीसेस कर दिए। पीसेस करने के बाद मैंने वो मिक्सर जार में डाल दिया। उसके बाद मैंने उसमें चीनी डाली, काला नमक डाला, हल्का सा रसना भी डाला था।
फ्रेंड्स, कभी भी आप icream बनाओ तो रसना ज़रूर डालिएगा।
ये देखिए हमने मिक्सर जार में पीस लिया है इसको। अब हम छलनी ले लेंगे, छलनी से अच्छे से इसे छान लेंगे।
ये
छानने के बाद इसके बीज अलग कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने अच्छे से छान लिया है, ये तैयार हो चुका है icream बनने के लिए।
ये इधर हमने कॉफ़ी के छः गिलास निकाल लिए हैं।
वैसे छः गिलास में तो नहीं आया था, चार गिलास में ही आया था। आगे आगे देखिए क्या हुआ था। फॉइल पेपर को ग्लास के ऊपर कवर करने के बाद जैसे ही मैं फ्रिज के पास गई, फ्रीजर खोलकर देखा तो ऑलरेडी फ्रिज में आइस की परत जमी हुई थी। तो कैसे भी मैंने गिलास को ऊपर से काटा कूटी करके सेट करके रखा। फ्रेंड्स, उसके बाद में मैंने इसको थोड़ा जल्दी निकाल लिया था फ्रीजर से। तो फ्रेंड्स, ये रिजल्ट आया था हमारी icream का, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी थी।
से।
फ्रेंड्स, icream आप भी बनाइए, खाइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब।